ओम स्यान्तिन हम सभी को विशेश ब्रह्मा वत्सो को जिनकी माया से युद्ध है मनोबल की बहुत आवस्चता है बढ़ा चड़ा मनोबल साथ में निर्वहता भी आज हम केवल माया को सामने रख कर बाते कर रहे हैं माया कईयों को भैभीत करती है माया को इसलिए सास्त्रों में राक्ससों के रूप में लिखाया है वार करते हैं तो कई भैभीत ही हो जाते हैं क्या होगा जीत पाएंगे या नहीं कई हार तो नहीं जाएंगे भविश क्या होगा फिर हमारा भगवान के बने हैं, कहीं भगवान हमसे छूट तो नहीं जाएगा, इस तरह की बाते भी मन में भै पैदा करती हैं, प्रन्तु हम कुछ चीजे याद रखेंगे, जिने भगवान स्वयम साथ दे रहा हो, उन्हें भैभीत होने की क्या जुरत है, जिने भगवान शक्तियां द रहा हो, उनके पास तो कितना बल हो जाता है, हम इस सद्ध को जान लें और मान लें, कि स्वयम भगवान हमें शक्तियां दे रहा है, साथ दे रहा है, बहुतो कोई इसकी अवेर्नेस नहीं है, वो अपनी उधेड़ भुन में, अपनी उल्जनों में, कहीं हार में, कहीं में रह जाते हैं तो हमें ये बहुत ध्यान रखना है कि बाबा हमारे साथ है वो हमें शक्तियां दे रहा है इसलिए हमें डरने की बात नहीं है इस चिंतन को बहुत बढ़ाएं मैं आप सभी को एक राय दूँगा कि कुछ संकल्प आप अपने पास लिख कर रखें जिनका ब् बहुत अच्छा होगा क्योंकि मेरे साथ स्वयम भगवान है और मैं स्वयम भी बहुत भाग्यवान हूँ सवेरे उठते ही ये तीन बार पांच बार याद करो देखो कितनी अनर्जी मिलती है मनोबल बढ़ेगा क्योंकि अदर्वाइज निगेटिव संकल्पों में बहुत सारी हमारी मन की शक्तिया नस्ठ हो जाती है और मनोबल वीक पड़ जाता है ऐसे ये दूसरी बात भगवान स्वयम हमें साथ दे रहा है वो गुड़ फ्रेंड बनकर हमारे साथ आया है हमसे ज़्यादर वो हमें बनाना चाहता है हम तो बूल भी जाते हैं उसे नहीं बूलत कि मुझे इने माया जेत बनाना है मुझे इने परफेक्ट बनाना है मैं सूचा करता था जितनी द्रड़ता और सुब इच्छा बाबा के मन में है हमें बनाने की उतनी इच्छा और द्रड़ता है हमारे मन में भी हो जाए तो कमाल न हो जाए तो हम सबेरे दूसरी ये बात भगवान मुझे साथ दे रहा है, मैं अकेला नहीं और उसकी शक्तियां मुझे में समा रही हैं, बाबा ने कबी इस तरह कहा, कि अगर तुम यह याद रखो, कि बाबा हमारे साथ है, तो सर्व शक्तिवान की शक्तियां तुम में समाती रहेंगी, तो बहुत बड़ी चीज है इससे हमारा मनोबल बढ़ता जाएगा साथ-साथ अपने मन में सुन्दर पावरफुल संकल्प भी रखें उन संकल्पों को भी आप लिख लें कहीं और रोज सबेरे उठकर उन्हें रिवाइज किया करें जैसे हम जिस मार्ग पर चले हैं उस मार्ग से हम पीछे कदम नहीं अटाएंगे विजय हमारी निश्चित है ये भगवान का हमें वरदान है कितना सुन्दर संकल्प है तूसरा संकल्प हमें जिस मन्जिल पर पहुँचना है हमें मन्जिल तक पहुँचने में कोई बाधा रोक नहीं सकती क्योंकि स्वयम सर्व सक्तिवान हमें साथ दे रहा है बाधाएं नस्थ हो जाएंगी और हम अपनी मन्जिल पर पहुँच जाएंगे इन संकल्पों से हमारे दर्टा बढ़ेगी हमारा मनोबल बढ़ेगा और ये जीवन के हर फिल्ड में काम आएगी जो काम मुझे करना है ओ करना है दर्टा पुर्वक करना है अच्छा काम ये संकल्प हमें दर्ट करेगा हमारे मनोबल को बढ़ाएगा तो हमें आत्मिस्वास जागता चले उससे हमारा मनोबल बढ़ता जाएगा हम बाबा के कारियों में बहुत मदद करते रहें बाबा की ओर से मनोवल मिलता रहेगा, ये मन की शक्ति, जितनी हम में हो सकती है, उतनी संसार के किसी व्यक्ति में नहीं हो सकती, लोगों ने बड़े-बड़े काम किये, मात्मा गांधी के पास भी तो मनोवल था, हार नहीं मानी, नहीं तो बिटिश सास्कों का इतना था इतना दबाव था पुलिस का इतना फोर्स था कि किसी का मनोवल तूट सकता था पंतु मनोवल नहीं तूटा हम भी इस तरह के सुन्दर विचारों से अपने मनोवल को बढ़ाते चलें और निर्भैता का कवच पहने रखें तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चान् अब जब लावसे विप तुम्टी